Hello and welcome to Daily Affairs. तो इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Lohit River के बारे में। अगर हम Lohit River की बात करें तो Lohit River दो कंट्री से फ्लो करती है, एक है Tibet और दूसरा है India. और इसकी जो टोटल लेंथ है वो लगभग 200 किलोमीटर है। इसका एक्यूरेट पता नहीं है, लेकिन ये लगभग 201 किलोमीटर है इसकी टोटल लेंथ। और अगर हम इसकी ओरिजिन की बात करें तो ये रिवर ओरिजिन होती है कांगरी गारपो रेंज और जायूल कंट्री ऑफ Tibet. तो आप लोगों को लग रहा होगा ये जायूल कंट्री आप लोग ने पहले कभी नहीं सुना होगा। तो ये जायूल कोई कंट्री नहीं है, ये एक पार्ट है Tibet ऑटोनॉमस रीजन का, जो कि एक प्रीफेक्चर है किसका, Tibet का। तो प्रीफेक्चर मतलब क्या होता है, प्रीफेक्चर एक कोई डिस्ट्रिक्ट होता है या फिर टाउन होता है जहाँ पे एक उसका गवर्नर राज करता है, तो ये होता है प्रीफेक्चर। तो ये एक Tibet ऑटोनॉमस रीजन का प्रीफेक्चर है जहाँ पे ये कांगरी गारपो रेंज लोकेटेड है, तो यही इसका ओरिजिन है। तो ये देखिए, ये है जायुल कंट्री। यहाँ आपको दिख रहा होगा ये वाला पार्ट Tibet ऑटोनॉमस रीजन का ये वाला पार्ट क्या है, एक जायुल कंट्री है। अगर हम इसकी कोर्स की बात करें तो इसकी कोर्स ज़्यादा लंबी ज़्यादा लंबी नहीं है। यहाँ आप देख पा रही है China से यहाँ आ रही है, इसके बाद ये Brahmaputra में जाके मिल जा रही है। तो ये ज़्यादा बड़ा नदी नहीं है, ये लगभग 200 किलोमीटर इसकी टोटल लेंथ है। अगर हम इस इस पर एक बहुत ही इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करें तो यहाँ पे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ब्रिज बना हुआ है जिसका नाम है Dhola sadiya Bridge. और ये India की सबसे बड़ी ब्रिज है जो कि बनी है कहाँ पे, Lohit नदी में। अगर हम Dhola sadiya Bridge की बात करें तो इसकी टोटल लंबाई है 9.15 किलोमीटर। तो ये India की सबसे बड़ी ब्रिज है और इस ब्रिज को हम लोग Buprn Hazarika setu के नाम से भी जानते हैं। तो ये एक बहुत ही बड़ी ब्रिज है जो कि ढोला, जो कि Arunachal Pradesh में, और सदिया जो कि Assam में, ये दोनों ब्रिज को जोड़ती है। और ये एक बहुत ही बड़ी ब्रिज है जो कि अरुणाचल और Assam के लोगों का जो डिस्टेंस है, जहाँ वो लोग ट्रैवल करते हैं एक स्टेट से दूसरे स्टेट, वो छः घंटा से कम करके एक घंटा ये डिस्टेंस बन जाता है। तो जहाँ आपको जाने में छः घंटा लगता था, वहाँ आपको अब जाने में एक घंटा लगता है। तो इसीलिए बहुत ही इंपॉर्टेंट ब्रिज है। इसके बाद आप यहाँ देख पा रहे हैं ये है Dhola sadiya Bridge. तो कितनी बड़ी ब्रिज है, यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, फिर देखिए इतना बड़ा ब्रिज है। टोटल लेंथ मैंने बताया 9.15 किलोमीटर। और इस नदी पे एक कुंड भी बना हुआ है जिसका नाम है परशुराम कुंड। और ये बहुत ही एक हिंदू मान्यता इसे दिया जाता है क्योंकि इसी कुंड में हर साल लगभग साठ से सत्तर हज़ार लोग यहाँ पे आते हैं स्नान करने मकर संक्रांति के दौरान। तो ये एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टूरिस्ट प्लेस है नेपाल, India और भूटान के लोगों के लिए। तो यही था Lohit river. Thank you. Channel को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए।